नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। साथियों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फर्स्ट बॉलिंग। फर्स्ट बॉलिंग में अगर हमको बॉलर को कप्तान बनाना है, ठीक है फ्रेंड, फर्स्ट बॉलिंग के बॉलर को, तो ऑलराउंडर कैसे सेलेक्ट करें दोनों टीमों का, कौन कौन से ऑलराउंडर, किस प्रकार के ऑलराउंडर जो है हमको लेना चाहिए, ठीक है। इसी टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं कि अगर फर्स्ट बॉलिंग किसी भी टीम का हो, वो टीम अगर बॉलिंग कर रहा है और आपको लगता है कि आज जो है, आज के मैच में बॉलर ही कप्तान बनेगा, वो कोई सा भी बॉलर आपने टारगेट किया है, तो वो जो आप जो ऑलराउंडर सेलेक्ट करेंगे, कैसा ऑलराउंडर सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। एक तो हो गया फर्स्ट बैटिंग का, फर्स्ट बैटिंग का, और एक हो गया सेकंड बैटिंग का, और कितना ऑलराउंडर जो है सेलेक्ट करना चाहिए, कितना ऑलराउंडर जो है सही रहेगा एक ग्रैंड लीग के लिए, ये जो टॉपिक जो है आज के वीडियो में कवर होने वाला है। तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा फ्रेंड, और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ में अगर आप टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किए तो टेलीग्राम ज्वाइन कीजिएगा, RMS FANTASY। चलिए फ्रेंड, यहाँ पे बॉलर को हम कप्तान बनाए हैं, ठीक है। अब बॉलर को कप्तान बनाए हैं तो यहाँ पे अगर डिपेंड करता है कि आप जो है कौन से बॉलर को बनाए हैं, स्पिनर को बनाए हैं या फास्टर को बनाए हैं, ठीक है, ये डिपेंड करता है पिच, यानी कि अगर पिच अगर फास्टर होगा तो आप जो है फास्टर को बनाए होंगे, अगर पिच जो है स्पिनर का होगा तो आप जो है स्पिनर को कप्तान बनाए होंगे, ठीक है। तो ये भी डिपेंड करता है, और इस प्रकार से यहाँ पे भी ऑलराउंडर सेलेक्ट होता है। तो पहले हम बात करेंगे फर्स्ट बॉलिंग के टीम के तरफ, ठीक है। फर्स्ट बॉलिंग जो भी टीम फर्स्ट बॉलिंग कर रहा है, तो पिच अगर आप स्पिनर को बनाए हैं तो यहाँ पे देखना होगा ऑलराउंडर सेक्शन में। ऑलराउंडर सेक्शन में देखिए कि कौन कौन से बॉलर है जो स्पिन बॉलिंग कराते हैं, स्पिन बॉलिंग, ठीक है, उसको जो है आपको ड्रॉप नहीं करना है। अगर पिच स्पिनर होगा तो ऑलराउंडर सेक्शन में अगर कोई बॉलर स्पिनर होगा, ठीक है, तो ड्रॉप नहीं करना है। प्लस में अगर वह चार ओवर करता होगा, चार ओवर वाला बॉलर, तो कन्फर्म जो है ड्रॉप नहीं करना है। पिच अगर फास्टर होगा, ठीक है, पिच अगर मान लीजिए फास्टर होगा तो क्या करना है, पिच अगर फास्टर होगा तो अगर अगर ऑलराउंडर सेक्शन में दो दो प्लेयर है, एक जो है स्पिनर है और एक जो है फास्टर है, अगर पिच फास्टर है तो हम जो है फास्टर बॉलर को लेकर के जाएंगे, ठीक है। और स्पिनर बॉलर का क्या करेंगे, देखिए कोई भी टीम जो है अगर मैच प्ले कर रहा है तो उसमें दो स्पिनर होगा और तीन फास्टर होगा, ठीक है।
तीन फास्टर होगा। तो पिच अगर फास्टर है तो हमको तीनों फास्टर को लेना है। अब स्पिनर को जो है हमको क्रॉस करना है। अगर वो स्पिनर ऑलराउंडर में है तो एक टीम में जो है ऑलराउंडर स्पिनर को लेंगे और बॉलिंग सेक्शन के स्पिनर को जो है हम ड्रॉप कर देंगे। बॉलिंग सेक्शन का जो स्पिनर होगा उसको जो ड्रॉप करेंगे। दूसरा टीम हम लेंगे बॉलिंग सेक्शन का जो है स्पिनर और यहाँ पे ऑलराउंडर जो है स्पिनर है उसको ड्रॉप कर देंगे। दो टीम जो है हमको यहाँ पे क्रिएट करना होगा। और पिच फास्टर होगा तो सभी टीमों में अगर यहाँ पे ऑलराउंडर कोई है जो चार ओवर करता है और वो फास्ट बॉलिंग है तो उसको जो है सभी मैचेज में पिक करना है। पिच स्पिनर होगा तो ठीक इसी तरह फास्टर को जो है चाहे तो रिस्क ले सकते हैं लेकिन स्पिनर पे रिस्क नहीं ले लेंगे, दोनों स्पिनर को लेकर के जाना होगा, ठीक है। और यहाँ पे फास्टर में से किसी एक को जो है ड्रॉप करना होगा। तो ये हो गया फ्रेंड फर्स्ट बॉलिंग, ठीक है। अगर पिच स्पिनर होगा तो हमारा ये जो है टॉप का जो ऑलराउंडर है ये मायने नहीं रखता है। अब बात करेंगे फ्रेंड फर्स्ट बैटिंग का। जो टीम बैटिंग कर रही है उसका क्या करे, उसका अगर इस टीम में अगर दो ऑलराउंडर है या तीन ऑलराउंडर है तो किसको किसको ले, ठीक है। अब देखिए हमारा यहाँ पे बॉलर कप्तान है, ये भी ध्यान देना है कि हम जो है बॉलर को कप्तान बनाए हुए हैं। तो जाहिर सा बात है जो टीम बैटिंग करेगा उसका जो है स्कोर कम ही होगा, स्कोर जो है ज़्यादा होने वाला नहीं है, ठीक है। यानी कि इस टीम का जो है टॉप ऑर्डर फ्लॉप होने वाला है और इस टीम को ज़रूरत है रन बनाने का, ठीक है, रन की ज़रूरत है इस टीम को। तो हमको जो टीम बैटिंग कर रही है उसका ऑलराउंडर जो लेना है जो बैटिंग करता हो, यानी कि हमको जो है बैटिंग ऑलराउंडर लेना है, ठीक है। बॉलिंग बॉलिंग ऑलराउंडर का हमको यहाँ पे ज़रूरत नहीं है और एक ही ऑलराउंडर लेना है। ऐसा नहीं कि जो है आप दो ऑलराउंडर लेकर के जाइएगा, एक ही ऑलराउंडर लेना है। और दोनों टीमों से अगर आपको ज़्यादा से ज़्यादा ऑलराउंडर लेना है तो दो ही सेलेक्ट करना है, ठीक है। एक इधर से बैटिंग ऑलराउंडर तो है कंफर्म लेना है, बैटिंग टीम से एक ऑलराउंडर तो आपको कंफर्म लेना ही लेना है। भले ही आप जो है यहाँ पे अगर आपका अच्छा बॉलर नहीं है, जो टीम बॉलिंग कर रहा है उसका अच्छा यहाँ पे बॉलर नहीं है, सभी बॉलर जो है बॉलिंग सेक्शन में है अच्छा बॉलर स्पिनर या फास्टर, तो हमको सभी प्लेयर जो है यहाँ पे सेलेक्ट करना है बॉलिंग सेक्शन से। ऑलराउंडर सेक्शन जो है बैटिंग टीम का कंफर्म रहेगा एक, ठीक है, वो कंफर्म पिक रहेगा। सेकंड ऑलराउंडर अगर हमको लेना होगा तो अगर अच्छा प्लेयर है बॉलिंग टीम का अच्छा बॉलर है तो लेंगे, वरना जो है एक ही ऑलराउंडर के साथ जाएंगे, ठीक है, और उसका यहाँ पे हम बॉलर भरेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे बैटिंग टीम के ऑलराउंडर पे हमको कंप्रोमाइज़ बिल्कुल भी नहीं करना है, वो भी जो ऑलराउंडर बैटिंग करता है बैटिंग ऑलराउंडर होगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए बॉलिंग ऑलराउंडर क्यों जो है ज़रूरी नहीं है, बॉलिंग वाला जो ऑलराउंडर है वो ज़रूरी क्यों नहीं है, ठीक है। इसलिए ज़रूरी नहीं है क्योंकि इस टीम के पास स्कोर ही नहीं होगा, ज़्यादा स्कोर ही नहीं होगा, तो जब आपका ज़्यादा स्कोर नहीं होगा तो ये बॉलिंग ऑलराउंडर बॉलर लेकर के क्या करेंगे, इसको जो है विकेट मिलने का चांस कम हो जाएगा। इस टीम को ज़रूरत है रन स्कोर करने की, तो हमको जो भी लेना है बैटिंग ऑलराउंडर एक कंफर्म लेना है, बॉलिंग को जो है क्रॉस करना है, ठीक है। और यहाँ पे अब आते हैं फ्रेंड वाइस कप्तान ऑलराउंडर जो है बॉलिंग टीम, अब बैटिंग जो है बैटिंग ऑलराउंडर, ठीक है। यहाँ पे न, ध्यान ना दे करके हमको जो है जो बॉलिंग टीम का जो ऑलराउंडर है, यहाँ पे अगर अच्छा बॉलर है, स्पिनर पिच है तो अगर स्पिनर अच्छा है तो वाइस कप्तान स्पिनर को बनाएंगे। अगर पिच फास्टर है, अगर फास्टर अच्छा है तो यहाँ पे फास्टर अगर कोई बॉलर है उसको जो है यहाँ पे वाइस कप्तान बनाएंगे। या फिर यहाँ पे देखिए डेथ में जो बॉलर होगा इसका, उसको जो है हम वाइस कप्तान करेंगे, ठीक है। आप जो है ऑलराउंडर जो है यहाँ पे चार चार ओवर करता होगा उसी को जो है आपको वाइस कप्तान ट्राई करना है। अगर चार ओवर नहीं करता है तो आपको वाइस कप्तान ट्राई नहीं करना है, ठीक है। और बैटिंग टीम का जो है एक ऑलराउंडर लेकर के जाना है। अगर बॉलिंग टीम का अच्छा होगा तो एक ले सकते हैं, दो ही ऑलराउंडर के साथ जो है हमको जाना है, क्योंकि अब जो है यहाँ पे स्कोर कम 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 बनने वाला है, तो यहाँ पे इसका विकेट कम बने गिरेगा और ये इसका जो है टॉप ऑर्डर जो है टॉप ऑर्डर बैट्समैन जो है स्कोर करेंगे, ठीक है। ओपनर तो ज़रूर एक जो है यहाँ पे चलेगा, ठीक है। अब आते हैं फ्रेंड मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि ऑलराउंडर, जो बैटिंग ऑलराउंडर है उसके लिए, ठीक है। उसका जो है आपको देखिएगा इसमें भी जो है down allrounder plus high selection वाला ऑलराउंडर, ठीक है। तो इन दोनों में आप जो है खुद डिसाइड कीजिएगा कि कौन सा ऑलराउंडर है जो बैटिंग के लिए जाना जाता है। अगर वह डाउन में भी है तो उसको जो है आपको डरना नहीं है, उसको जो है सेलेक्ट करना है, ठीक है। अप में है अगर वो बॉलिंग करता है तो उसको जो है आप जो है ड्रॉप कर सकते हैं। अप और डाउन बिल्कुल भी नहीं देखना है, हमको यही देखना है कि वह बैटिंग करता है अच्छा, उसका बॉलिंग अच्छा है या बैटिंग अच्छा है। बॉलिंग अच्छा है तो ड्रॉप करेंगे, बैटिंग अच्छा है तो बैटिंग वाले को लेंगे। बॉलिंग टीम के ऑलराउंडर के तरफ, ठीक है, बॉलिंग टीम के ऑलराउंडर की तरफ एक और ध्यान देना है कि ये दो जो ऑलराउंडर है, दो होगा या एक होगा, ठीक है। अगर ये इस ऑलराउंडर दो हो या एक हो, ये ऑलराउंडर अगर बैटिंग करता है, सिर्फ जो है बैटिंग के लिए जाना जाता है, इसका बॉलिंग जो है चार ओवर नहीं मिलने वाले हैं, ठीक है। तो हमको जो है इसको ड्रॉप करना है। बैटिंग ऑलराउंडर हमको बिल्कुल भी नहीं चाहिए बॉलिंग टीम का, हमको चाहिए बॉलिंग ऑलराउंडर, यानी कि जो बॉल करे। इम्पोर्टेंट यही है फ्रेंड कि अगर यहाँ पे उसका बॉलर जो है कप्तान है, तो एक कोई से भी टीम का जब बॉलर कप्तान बनता है तो उसके साथ साथ उसके साथ ही जो भी बॉलर है साथ ही सबको विकेट मिलता है, सबको लगभग नहीं भी मिलेगा तो एक विकेट तो ज़रूर मिलेगा, ठीक है, एक विकेट। कोई कोई जो है दो विकेट भी लेता है, लेकिन एक विकेट कंफर्म मिलने ही मिलने वाला है। उसके साथ में जो भी बॉलर होगा उस टीम का, पांच बॉलर होगा तो हो सकता है पांचों को विकेट मिल जाए, चार बॉलर को भी मिल सकता है, ठीक है। कोई कोई मैच में चार को मिलता है, मैक्सिमम में पाँच को भी मिल जाता है। तो हमको बैटिंग वाले ऑलराउंडर अगर इसका सिलेक्शन हाई भी रहेगा, जो केवल बैटिंग करता है, इसका बैटिंग कितना पे आएगा, नंबर पाँच पे होगा या नंबर छः पे होगा, ऑलराउंडर का इतना ही पे बैटिंग आता है। इसको जो है हमको ड्रॉप करना है। ड्रॉप क्यों करना है हम आपको बताते हैं, क्योंकि इस टीम के पास स्कोर नहीं रहेगा और इसका बैटिंग आएगा ही नहीं। इसका जो है एक से लेकर के चार तक के बैट्समैन जो है संभाल देंगे, एक से चार तक के बैट्समैन ही जो है स्कोर करेंगे और मैच को जिता करके चले जाएंगे। ऑलराउंडर को चांस ही नहीं मिलेगा खेलने का, जो है उसके पास जो है खेलने का मौका ही नहीं मिलेगा, तो इस तरह से वह फ्लॉप हो जाएगा। इसलिए आप ध्यान दीजिएगा कि हमको जो चाहिए बॉलिंग टीम का बॉलिंग ऑलराउंडर और बैटिंग टीम का बैटिंग ऑलराउंडर, ये दोनों बात को ध्यान दीजिएगा, ठीक है फ्रेंड। अब यहाँ पे हाई सिलेक्शन लो सिलेक्शन बिल्कुल भी नहीं देखना है। अगर हमको दिमाग से काम करना है, अगर बैटिंग ऑलराउंडर का हाई सिलेक्शन भी है तो यहाँ पे नहीं सोचना है, उसको सीधे ड्रॉप मारना है। हमको लो वाला सिलेक्शन अगर बॉलर का है तो लो वाला को ही लेकर के चलेंगे, ठीक है। निश्चित ही फ्रेंड इस टॉपिक को समझ गए होंगे। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कीजिएगा।